नमस्कार, स्वागत है आपका सरोकार में। मैं हूं अमृता राय। आज सरोकार में बात नई शिक्षा नीति की। एनडीए सरकार नई शिक्षा नीति पेश करने की तैयारी में है। जनता के उनतीस हजार एक सौ नौ सुझावों को समेटकर खाका तैयार करने वाली सुब्रमण्यम समिति ने नब्बे सिफारिशों के साथ अपनी रिपोर्ट सरकार को सौंप दी है। हालांकि सरकार की तरफ से इसे पब्लिक नहीं किया गया है, लेकिन ये रिपोर्ट पब्लिक डोमेन में है। माना यह जा रहा है कि इसमें मुख्य रूप से जीवन मूल्यों पर शिक्षा का ध्यान केंद्रित करने पर जोर दिया गया है, ताकि छात्र भारतीय होने पर गर्व करें और अधिकारों के अलावा कर्तव्यों के प्रति भी जिम्मेदार बनें। इन सिफारिशों में दो और महत्वपूर्ण पहलू हैं जिस पर खूब बहस है। एक तो ये कि नो डिटेंशन पॉलिसी को ख़त्म कर दिया जाए, यानी कि पास फेल की नीति को बदल दिया जाए, और दूसरा आईएएस की तर्ज पर अखिल भारतीय शिक्षा सेवा काडर की स्थापना की जाए। शिक्षाविदों के बीच इन सुझावों को लेकर बहस तेज है। सवाल किए जा रहे हैं कि क्या कमेटी ने पिछली नीतियों के असफल होने के बारे में कोई अध्ययन किया? अमल में असफलता सरकार की नाकामियों को दर्शाता है या नीतियों की कमजोरियों को? और सबसे बड़ा सवाल ये कि छात्रों के समग्र विकास की उन्नत व्यवस्था क्या होनी चाहिए। और आज इस बहस में शामिल होने के लिए हमारे साथ जो लोग हैं, जो मेहमान हैं, उनसे आपका परिचय कराते हैं। हमारे साथ TSR Subramaniam खुद मौजूद हैं। आपकी अध्यक्षता में बनी कमेटी ने नई शिक्षा नीति को लेकर ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट मिनिस्ट्री को अपनी रिपोर्ट सौंपी है। रिपोर्ट हालांकि मिनिस्ट्री की तरफ से पब्लिक नहीं की गई है, लेकिन ये मुख्य रूप से पब्लिक डोमेन में है और सब लोग इस पर बहस कर रहे हैं, इसलिए आज हम भी इस पर बहस कर रहे हैं। हमारे साथ हैं जानकी राजन, आप भी जानी मानी शिक्षाविद हैं और आप जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी में फैकल्टी ऑफ एजुकेशन डिपार्टमेंट में प्रोफेसर हैं। इसके अलावा आप एस सी ई आर टी की डायरेक्टर भी रह चुकी हैं। इसके अलावा हमारे साथ हैं अमरीश राय, आप राइट टू एजुकेशन फोरम के राष्ट्रीय संयोजक हैं। आपकी संस्था देश भर में शिक्षा से जुड़े मामलों पर काम करती है। और हमारे साथ हैं राकेश सिन्हा, आप आरएसएस विचारक हैं और आप इंडिया पॉलिसी फाउंडेशन में डायरेक्टर हैं। और इसके अलावा हमारे साथ एक और ख़ास मेहमान हैं, स्वराज अभियान के संयोजक फिलहाल आप हैं, लेकिन आप जाने माने शिक्षाविद भी रह चुके हैं और आप यूजीसी और आरटीई पर बनी नेशनल एडवाइजरी काउंसिल के मेंबर भी रह चुके हैं, Yogendra yadav. आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगी हमारी इस चर्चा में शामिल होने के लिए। और इसके अलावा यहाँ पर छात्र छात्राओं का भी मैं स्वागत करना चाहूँगी। मुझे उम्मीद है आप लोग खुलकर अपने सवाल यहाँ पर मेहमानों से करेंगे, लेकिन अपनी चर्चा में आगे बढ़ें उससे पहले देखते हैं हमारी एक खास रिपोर्ट।
देश में नई शिक्षा नीति लागू करने की तैयारी है। इसका खाका तैयार है, जिस पर राज्य सरकारों की राय मिलने के बाद एनडीए सरकार लोगों के सामने पेश करेगी। बताया गया है कि आमजन से आए तकरीबन उनतीस हजार सुझावों के आधार पर इसे तैयार किया गया। उन सुझावों को सहेजने के लिए सरकार ने पूर्व कैबिनेट सचिव TSR Subramanium की अध्यक्षता में एक समिति बनाई, जिसने 90 सिफारिशें की हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक समिति ने कहा है कि पाठ्यपुस्तकें ऐसी हों जिससे छात्र बेहतर इंसान बने और खुद के भारतीय होने पर गर्व करें। पढ़ाई ऐसी हो जिससे छात्र न सिर्फ अपने अधिकारों के बारे में जानें बल्कि अपनी जिम्मेदारियों से भी परिचित हों। छात्रों को फेल न करने की नीति कक्षा पाँच के बाद खत्म कर दी जाए। 2005 के राष्ट्रीय पाठ्यक्रम फ्रेमवर्क की जगह नया ढांचा लागू किया जाए। आईएएस के तर्ज पर इंडियन एजुकेशन सर्विस नाम से अखिल भारतीय शिक्षा सेवा काडर की स्थापना की जाए। कोचिंग संस्थानों के लिए वैधानिक प्रतिमान लागू किए जाएं और संपूर्ण समीक्षा के आधार पर शिक्षा से जुड़ी संस्थाओं के कामकाज में बदलाव लाए जाएं। साफ है कि समिति की सिफारिश मानी गई तो आने वाले वर्षों में पाठ्य पुस्तकों और स्कूल कॉलेजों की पढ़ाई में भारी बदलाव देखने को मिलेंगे। समिति के कुछ ऐसे सुझाव भी हैं जिन पर सियासी विवाद होने का अंदेशा है। जैसे समिति ने कहा है कि कॉलेज कैंपस में राजनीतिक गतिविधियां सीमित की जाएं। जातीय या धार्मिक अस्मिता के आधार पर बने छात्र संगठनों की मान्यता खत्म हो। सामान्य रूप से जितना आवश्यक होता है उससे ज्यादा समय तक छात्रों को कैंपस में न रहने दिया जाए। योग को स्कूलों में बढ़ावा दिया जाए और आरटीई कानून के तहत गरीब छात्रों को मिले 25% आरक्षण को अल्पसंख्यक स्कूलों में भी लागू किया जाए। सवाल और भी हैं, मसलन 2005 के करिकुलम फ्रेमवर्क में ऐसी क्या गड़बड़ियां सामने आईं जिससे अब उसमें आमूल परिवर्तन की जरूरत महसूस की गई है। जो समस्याएं आईं वो पाठ्यक्रम के ढांचे की वजह से थीं या उन पर अमल में गड़बड़ी हुई, अथवा उस ढांचे को बदलने के पीछे मकसद राजनीतिक है। सुब्रमण्यम समिति की सिफारिशों के मद्देनजर शिक्षा पर नौकरशाही शिकंजा कसने की आशंका जताई गई है। अब अपेक्षा है कि सरकार जल्द नई नीति का अंतिम खाका पेश करे और इस प्रक्रिया में अधिकतम आम सहमति बनाने की कोशिश जरूर होनी चाहिए, ताकि सरकारें बदलने के साथ शिक्षा नीति में बदलाव की रवायत आगे खत्म हो। सबसे पहले अपनी चर्चा की शुरुआत सुब्रमण्यम साहब आप ही से करना चाहेंगे। आपने अपनी रिपोर्ट सौंप दी है, 90 सिफारिशें की हैं, लेकिन उस सिफारिश का अगर एसेंस माने तो क्या है, वो मुख्य फोकस क्या है? और आपने पूरे देश भर में लोगों से मुलाकात की, इसके बाद अपनी रिपोर्ट तैयार की है, तो देश में शिक्षा का हाल आपकी नज़र में क्या है?
अ, हमारी प्रेरणा मिली है मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी से, विशेष रूप से
हम्म।
मंत्री माननीय मंत्री जी ईरानी ईरानी का इनिशिएटिव से तो उन्होंने करीब साल भर के लिए सारी देश में आ, हर स्कूल हर मोहल्ला सो टू स्पीक हर स्टेट उन्होंने उन्होंने सिफारिश लिया है। करीब टू थाउजेंड करीब ट्वेंटी थाउजेंड पेपर्स हमारे पास आए थे। हमने उसको बेसिस लेके हमारी कमेटी ने जिसमें आ, हमारा अलावा तीन चार लोग थे तो हम लोग करीब तीन चार महीना उसको अध्ययन किए थे।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म
तो हमने इसके साथ साथ करीब 500 एक्सपर्ट्स विशेष से मिले थे।
हम्म हम्म
क्योंकि हम चाहते थे कि हर एक के साथ पंद्रह बीस मिनट आधा घंटा बात करें एक्सपर्ट्स हैं उनसे समझें।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये रिपोर्ट
आपकी समिति में जो दिल्ली के पूर्व मुख्य सचिव शैलजा चंद्रा थीं, दिल्ली के पूर्व गृह सचिव सेवाराम शर्मा थे, गुजरात के पूर्व मुख्य सचिव सुधीर मांकड़ और एनसीईआरटी के पूर्व निदेशक जेएस राजपूत शामिल थे।
जी हाँ। जी हाँ जी हाँ
और आप ये कह रहे हैं कि आप लोगों ने 500 लोगों से करीब करीब 500 लोगों से सुझाव लिए और तमाम संस्थाओं से भी सुझाव लिए जो एजुकेशन के क्षेत्र में काम कर रही हैं।
करीब करीब होगा करीब होगा एक्सपर्ट्स में। हाँ हाँ आ, हाँ पूरा पूरा दिए थे और मिनिस्ट्री ने तैंतीस तैंतीस सब्जेक्ट आइडेंटिफाई किए थे।
हम्म
हमने उन तैंतीस के ऊपर में भी अध्ययन किया उसके अलावा भी कुछ ऐड किए थे।
हम्म हम्म निष्कर्ष क्या है?
वो आप उसको आसान से समराइज करना कठिन है लेकिन दो तीन निकलते हैं।
हम्म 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 हम्म
गांधी जी का नई नई तालीम 1944 से लेके राधाकृष्णन का विजन है 48 का कोठारी का विजन है 68 का और 86 का पॉलिसी का है।
हम्म
सबने करीब हमारा पॉलिसी ने हमारा सुझाव भी करीब करीब उसी रास्ते में गया है।
हम्म हम्म हम्म
करीब करीब फंडामेंटल्स में कोई चेंज नहीं हुआ है।
हम्म हम्म
लेकिन हमने ये देखा है कि इम्प्लीमेंटेशन हार्डली हुआ है। देश ने और पॉलिटिकल लीडरशिप ने
हम्म हम्म
fundamental importance of education in nation building शायद उनके दिमाग में प्रायोरिटी में शायद नहीं आया है अभी तक।
हम्म हम्म हम्म
इसलिए इसकी इम्प्लीमेंटेशन
मतलब आप ये कह रहे हैं कि नीतियां तो हर बार अच्छी बनाई गई, लेकिन नीतियों पर अमल सरकारों ने नहीं किया, चाहे वो जो भी सरकारें हों।
करीब भरी है।
और
ये मैं किसी की मैं किसी सरकार के ऊपर मैं मैंने मैं कह रहा हूँ, लेकिन इंडिया में एज अ रूल इस सरकार ने इसकी ग्रेट इम्पोर्टेंस समझ के पिछले साल इस एक्सरसाइज को शुरू किया है।
मैंने सभी सरकारों की बात की। हाँ। हम्म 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 हम्म
एनसीईआरटी का स्टडीज़ हैं, आसर का स्टडीज़ हैं, गुणोत्सव का स्टडीज़ हैं, कई स्टेट्स में स्टेट एजेंसीज हैं।
हम्म हम्म
स्टडीज़ में बहुत डिप्रेसिंग पिक्चर भर रहा था।
हम्म
तो क्लास आठ का बच्चा फिफ्टी परसेंट क्लास दो या तीन का मटेरियल से उनका वाकिफ़ कम है।
हम्म हम्म
गुणवत्ता इतना ख़राब है और इतनी
हाँ।
देश में एस्पिरेशन है, लोग चाहते हैं पढ़ने के लिए, इतने स्कूल एक्सपेंशन हुआ है, लेकिन क्वालिटी में बहुत कम अटेंशन अभी तक गया दिया गया है, नंबर वन।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म
सेकंड, उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारी लिटरेसी रेट करीब बारह रहा, अभी पिचहत्तर हो गया।
हम्म हम्म और इस समय इस समय पिछहत्तर परसेंट, चौहत्तर परसेंट या पचहत्तर परसेंट के आसपास है।
हाँ, उस समय स्कूल गोइंग चिल्ड्रन करीब पंद्रह परसेंट थे, अठारह परसेंट थे, आजकल करीब नब्बे परसेंट हो गया है।
हम्म हम्म
तो फर्स्ट कंक्लूजन हमारा ये रहा है कि एक्सपैंड एजुकेशन एक्सपैंड हो चुका है। जब सन सैंतालीस में दो लाख लोग हायर एजुकेशन में थे कॉलेज में, अब तीन करोड़ लोग हैं।
हम्म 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 हम्म
एक्सपेंशन रैपिड हो चुका है, लेकिन उसी के साथ साथ क्वालिटी में हाई गिरावट आ चुकी है।
हम्म
ये तो फर्स्ट पॉइंट है।
हम्म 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 हम्म
Second point even more surprising ये है कि एजुकेशनली और सोशली बैकवर्ड जो लोग हैं और फिनेंशियली डिप्राइव्ड जो जो कम्युनिटीज़ हैं, प्राइमा फेसे इक्विटी बराबर है, एजुकेशन सिस्टम इक्वल है सबके लिए।
हम्म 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 हम्म
असलियत में आप जाके अंदर जाके देखेंगे कि जो हैंडीकैप्स उनके हैं वो उनको लर्न करने का उसका सिस्टम ने प्रयास नहीं किया है उस हैंडीकैप को कैसा दूर करें।
हम्म हम्म
और साथ साथ ये भी देखना पड़ेगा कि जॉइंट फैमिली सिस्टम जा रहा है, यूनिट फैमिली आ रहे हैं, फैमिली सपोर्ट जो मिलता है वो बिल्कुल नहीं मिल रहा है आजकल।
हम्म हम्म मैं योगेंद्र जी आपके पास आना चाहती हूँ। आपने भी ज़रूर तमाम मीडिया में आ रही रिपोर्ट्स को देखा होगा और उसके आधार पर आपकी धारणा क्या बनी है। हालांकि ये कोई नई बात नहीं है शिक्षाविदों के लिए कि देश में एजुकेशन की स्थिति क्या है और क्वालिटी वाइज यानी गुणवत्ता का स्तर क्या है, ये सब चीज़ बार बार हर साल रिपोर्ट्स में आती रहती हैं। लेकिन जो नई शिक्षा नीति में सुझाव दिए जा रहे हैं कि कैसे क्वालिटी इम्प्रूवमेंट किया जाए, उसमें ख़ास तौर से ये कहा जा रहा है कि जो आरटीई में नो डिटेंशन पॉलिसी थी उसे ख़त्म कर दिया जाए, नैतिक मूल्यों को बढ़ावा दिया जाए। इसके अलावा उसमें ये भी कहा जा रहा है कि आईएएस की तर्ज पर एक आईईएस काडर बनाया जाए तो शायद शिक्षकों की कमी पूरी करके उसको दूर किया जा सकता है। कई और महत्वपूर्ण सुझाव भी आपने दिए हैं, जैसे एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपने अभी यहाँ पर दोहराया कि सोशली एंड फाइनेंशियली जो वीकर सेक्शन है उसको कानून में अधिकार है समान शिक्षा का, लेकिन व्यवहारिक रूप से उसे समान शिक्षा नहीं मिल रहा है। इन सब चीज़ों को लेकर आप क्या कहना चाहेंगे, आपकी क्या धारणा है?
अमिता जी, पहले तो मैं कहना चाहता हूँ ये लंबी रिपोर्ट है जैसी होनी चाहिए, दो ढाई सौ पेज की, और मैंने पूरे ढाई सौ पेज नहीं पढ़े हैं, मैंने केवल उसके तीस चालीस पेज की जो समरी है वो वाली पढ़ी है, तो मैं उसके आधार पे अपनी धारणा व्यक्त कर रहा हूँ।
हम्म
आमतौर पे क्या होता है, जब ऐसी कोई रिपोर्ट आती है, मीडिया उसका कोई एक आधा टुकड़ा उठा लेता है और उस एक टुकड़े के ऊपर बहुत ज़्यादा चर्चा हो जाती है। ऐसी किसी रिपोर्ट को अपनी समग्रता में देखना चाहिए।
जी।
आ, मेरी अपनी समझ पूरी रिपोर्ट की जो समरी पढ़ने के बाद, पहला तो मुझे संतोष हुआ दूसरा, थोड़ी निराशा हुई।
हम्म।
संतोष इस बात पे हुआ कि जब इस सरकार ने कमेटी बनाई थी, जब ये था कि ये आ, सरकार एक नई शिक्षा नीति बनाने जा रही है, तो मेरे जैसे लोगों के मन में बहुत भय था।
हम्म, हम्म, हम्म।
भय ये था कि जिस तरह की ऊटपटांग बातें चल रही थी, कोई बत्रा साहब हैं वो शिक्षा पे अपने विचार दे रहे थे, और मुझे आमतौर पे इस सरकार के बारे में डर ये रहा है कि ये सरकार शिक्षा का भगवाकरण करे ना करे, उसका निम्न स्तरीयकरण कर देती है, क्योंकि इस सरकार के पास ऐसे लोग नहीं हैं जो शिक्षा की कोई समझ रखते हों।
हम्म। हम्म।
उस लिहाज से मुझे संतोष हुआ है रिपोर्ट पढ़ के। संतोष इसलिए हुआ कि ये रिपोर्ट पिछली आज तक की जो शिक्षा पे समझ इस देश में बनी है उसके आधार पे आगे बढ़ती है, शिक्षा की गुणवत्ता का जो सवाल है उस सवाल को आगे रखती है जो रखना चाहिए, और जो इसमें ऐसे कोई खतरनाक सुझाव नहीं है उस तरह की चीज़ें जो देश की विविधता के संस्कार से अलग होती हो, ऐसी कोई चीज़ जो देश की शिक्षा का भगवाकरण करती हो, जो मूल्यों के बारे में बात कही गई है वो भी कोई नई नहीं है, उसमें कोई खतरनाक बात नहीं है।
उसका कंटिन्यूएशन है जी। हम्म। हम्म। हाँ। हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
जो निराशा मुझे हुई वो ये कि रिपोर्ट कई बीमारियों का ठीक मूल्यांकन करने के बाद उसकी दवाई नहीं बताती है, और उसकी सबसे बड़ी जो दो बीमारियां हैं आज की शिक्षा में, जिसके बारे में रिपोर्ट मानती है कि हाँ ये बीमारियां हैं, लेकिन मुझे उसका समाधान नहीं बता, TSR साहब अगर बता पाएंगे तो बेहतर होगा।
हाँ। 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 हाँ।
पहली जो समस्या है वो है इस वक्त प्राइवेट शिक्षा का जो फ्रॉड देश में चल रहा है, खासतौर पे उच्च शिक्षा में।
हम्म।
प्राइवेट यूनिवर्सिटी के नाम पे दुकानें चल रही हैं, रिपोर्ट भी उन्हें दुकान कहती है, दुकानें चल रही हैं, बिल्कुल खुल्लम खुल्ला धंधा बिजनेस चल रहा है प्राइवेट एजुकेशन का पूरे देश में।
हम्म।
रिपोर्ट उसका कोई समाधान नहीं बताती है, ऐसा समाधान जो व्यवहार में लागू हो सके।
हम्म।
दूसरा, मेरी अपनी समझ बनी कि हालांकि ये रिपोर्ट समता के बारे में बात करती है, पिछड़े वर्गों को, गरीबों को जो दिक्कत आती है उसके बारे में बात करती है, एक अच्छी बात कहती है कि फेलोशिप की संख्या बढ़ाई जानी चाहिए, लेकिन शिक्षा में जो अमीर गरीब का फासला हो रहा है, आज शिक्षा इस देश में विषमता को बढ़ाने का माध्यम बन रही है, इनइक्वालिटी को बढ़ाने का सबसे बड़ा माध्यम बन रही है, उसको रोकने की कोशिश मुझे इस रिपोर्ट में गंभीर कोशिश दिखाई नहीं देती है।
हम्म। हम्म।
ये बड़ी चीजें हैं, बाकी छुटपुट चीजों पे तो बहस चलती रहेगी, आती रहेगी।
हम्म। जानकी जी, मैं आपके पास आना चाहती हूँ। आपकी जो अपेक्षाएं थी नई शिक्षा नीति को लेकर, क्या वो अपेक्षाएं इसमें पॉइंट आउट की गई हैं?
देखिए, मैं शुरू यहाँ से करना चाहती हूँ कि ये जिक्र हुआ है कि कई नी, नीतियाँ बने हैं और इसी उसी दायरे के साथ ये भी नीति बन रही है।
हम्म।
आ, लेकिन एक बात हमें याद, और ये भी कहा गया कि ज़्यादातर ये आ, पुराने जो नीतियाँ हैं वो लगभग एक जैसे हैं, एक एक से बल लेकर के दूसरा बन रहा है।
हम्म।
यहाँ पर मैं आ, मुझे आ, ये बताना ज़रूरी लगता है कि जब नई तालीम से हम कोठारी पहुँचे, नई तालीम की आत्मा खो कर पहुँचे।
क्योंकि नई तालीम जो सब लोगों को इकट्ठा करने का वो माध्यम क्या था कि काम ही पाठ्यक्रम होगा और आप फिर उसी पाठ्यक्रम से आप गणित भी सीखेंगे, विज्ञान भी सीखेंगे, साहित्य भी सीखेंगे, कला भी सीखेंगे।
हम्म।
इतनी खूबसूरत नई तालीम की जो परिकल्पना रही, जब वो कोठारी कमीशन तक पहुंचा तो वो काम जो ज्ञान का एक केंद्र बिंदु होना था उसको दो पीरियड की सोशली यूजफुल प्रोडक्टिव वर्क के रूप में एक अलग सा सब्जेक्ट बना दिया गया है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
और बच्चे उसको कहते हैं सम यूजफुल पीरियड्स वेस्टेड। तो ये एक, हम ये नहीं कह सकते हैं कि आ, हमारी दृष्टि में एक एक लाइन सी बनी है।
हम्म।
तीसरी बात है, जब 86 पॉलिसी की आई, जो आप जितने टीचर्स के बारे में आप कह रहे हैं, ये सारी बातें कहाँ से उभरती है?
हम्म।
1986 पॉलिसी से उभरती है, जहाँ पर ये कल्पना की गई है कि गरीब बच्चों के लिए एक समांतर शिक्षा होगा, इन्फीरियर शिक्षा होगा, नॉन फॉर्मल एजुकेशन होगा।
हम्म।
तो बाल मजदूर दिन में काम करेगा, शाम को वो नॉन फॉर्मल एजुकेशन में दो घंटे पढ़ेगा। ये नीति नीति के जरिए ही तो बना था ना। ये ऑल्टरनेटिव स्कूल, पैरा टीचर कौन है, एनजीओज पढ़ाएंगे, एनजीओज पर से, से मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ऐसा टी, व्यक्ति टीचर बन सकता है जो पड़ोसी हैं, उसको मतलब ट्रेनिंग वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म।
इस तरह से एक दो तरीके का ट्रैक जो बनाया, गरीब बच्चों के लिए थर्ड क्लास शिक्षा, और वो नीति बनाती है, इसलिए उसमें उसकी एक लेजिटिमेसी भी हो जाती है।
हम्म। हम्म।
तो ये तो वह, वहीं से तो शुरू हुआ था और आज भी है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
और आप सुब्रमण्यम
हालांकि हम बाल मजदूरी के खिलाफ एक तरफ कानून बनाते हैं, दूसरी तरफ ये कहते हैं कि उसके लिए एक ऑप्शनल शिक्षा की, शिक्षा की व्यवस्था है।
एक तरफ वो करते हैं, दूसरी तरफ ये करते हैं। बिल्कुल अंबेडकर साहब ने क्या कहा था, अगर हम बाल मजदूरी से बचना चाहते हैं तो हमारे बच्चों को ऐसी जगह सुरक्षित रखना पड़ेगा कारखाने से दूर।
हम्म। हम्म।
और वो सुरक्षित जगह क्या है? स्कूल है। अब इसीलिए तो वो चौदह साल तक की बात आई थी।
हम्म।
तो आ, मैं इस पर यही कहना चाहती हूँ कि मगर एक बात ज़रूर है, नई नई तालीम ने आज़ाद भारत की शिक्षा के बारे में सोचा था। लक्ष्य क्या था? आज़ाद भारत के लिए शिक्षा, इसीलिए नई नई तालीम।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
कोठारी कमीशन ने सोचा है एजुकेशन फॉर नेशनल डेवलपमेंट,
हम्म।
देश के विकास के लिए एक शिक्षा, मतलब एक क्लियर मैसेज था कि करना क्या चाहते हैं।
हम्म, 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 हम्म।
और हालांकि यह शायद नाम सूट नहीं करता, मगर फिर भी नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन 86 तो एजुकेशनल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए सोचा गया था।
हम्म, हम्म, हम्म।
टू हंड्रेड, टू थाउजेंड सिक्सटीन किस रास्ते पे जा रहा है इसकी आ, देख, मैं मुझे वैसे भी नहीं दिखती, लेकिन मुझे दिख नहीं रही है कि रास्ता क्या है।
हम्म। हम्म।
ये क्लियर आर्टिकुलेशन की ज़रूरत है, ये लक्ष्य बताया जाए, ये लक्ष्य हो।
हम्म।
और, और एक कारण है जिसके लिए ये बताना ज़रूरी है, क्योंकि पैंसठ प्रतिशत हमारे लोग पैंतीस साल से कम उम्र के हैं।
मतलब हम्म। हम्म। हम्म।
ये पोस्ट कॉलोनियल बच्चे युवा है, यानी औपनिवेशिकता की वो अनुभव नहीं है, और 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 वो आज़ाद भारत के युवा हैं और वो सर उठा के जीते हैं और उनको आज़ाद भारत से बहुत उम्मीद है और उसको लेकर छोड़ेंगे।
हम्म हम्म। उनको उनको नहीं पता, उनको उनको नहीं पता है कि उपनिवेशवाद के क्या के मुश्किलें क्या थी। हम्म हम्म। हाँ। हम्म। जी, तो जो दो शिक्षाविद हैं, मैं अमरीश जी आपके पास आ हाँ हाँ।
एक और बात मैं प्लीज़ जोड़ना चाहती हूँ। मैं इस तरह से जब सोचने लगी, वैसे तो डिटेल में हमें पढ़ना पड़ेगा, आ, इस तरह से जब सोचने लगी तो मुझे एक चीज़ एकदम से सामने उभर के दिखा, वो है एक कमी की।
हम्म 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 हम्म
वो कमी दो है, एक कमी है कि किस पॉलिसी में कहीं भी लड़की का नाम नहीं है,
हम्म हम्म हम्म
स्केड्यूल कास्ट का नाम नहीं है, ओबीसी का नाम नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
देखिए, स्वाभाविक है इस दुनिया में कि जब हम किसी पब्लिक डॉक्यूमेंट देखते हैं, हम मेरा जैसे शादी की एल्बम भी हो तो हम ढूंढते हैं मेरा फोटो कहाँ है वहाँ पर।
हम्म हम्म हम्म
तो हम नेशनल पॉलिसी में मैं ढूंढ रही हूँ कि महिलाओं के बारे में क्या कहा है, माइनॉरिटीज़ के बारे में क्या कहा है।
हाँ।
मैं माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन में पढ़ाती हूँ, वह मुझे चारों नहीं नज़र आए जहाँ माइनॉरिटीज़ की बात है, वो दो जगह पर इसकी जिक्र हुई है, एक है कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में और दूसरे की उनको पूरा हक है कि वो अपना संस्था चलाएं।
हाँ। हाँ। हम्म।
लेकिन भारत,
नहीं, एक और एक और जगह जिक्र हुआ है जिसमें ये कहा गया है कि वो जो वीकर सेक्शन के लिए 25% रिजर्वेशन, हाँ।
मैं वहाँ पर आ रही हूँ, वहाँ पर आ रही हूँ। तो ये जो आ, आ, लेकिन सच्चर कमेटी में अगर हम देखते हैं वो बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर बताता है कि ये देश का अपने अल्पसंख्यक बच्चों के बारे में उनकी नीति क्या है, उनको पढ़ाने का वो जो दायित्व है वो मिसिंग है।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
क्योंकि जब भी पूछा जाता है कहते हैं हाँ हाँ इनकी तो माइनॉरिटी अपनी इंस्टीट्यूशंस खोल सकते हैं, लेकिन देश की भी तो बनता है।
हम्म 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 हम्म। जी।
और दूसरी बात सच्चर कमेटी क्लियरली कहता है कि जहाँ जहाँ एक अच्छा सरकारी स्कूल चल रहा था उस जगह पर खास करके मुसलमान बच्चे गवर्नमेंट स्कूल जाना चाहते हैं, ना कि मदरसा।
हम्म। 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 प्राइवेट स्कूल। हम्म।
ये क्रिस्टल क्लियर नेशन वाइड के एविडेंस है।
हम्म।
तो इसका मतलब है देश का दायित्व माइनॉरिटी बच्चों के लिए उसको मजबूत करने की ज़रूरत है, ना कि अपने हाल आप लेकर आप लोग कर लीजिए।
हम्म। जी। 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 जी, मैं मैं इस चर्चा को में थोड़ा आगे बढ़ूं और जो पॉइंट्स हैं आपके वो आगे की चर्चा में शामिल होते रहेंगे।
और
आप हाँ।
एक एक ही लास्ट बात है, एक शब्द कोहिशन लिखा है और ये 2000 से आता है।
हाँ। हाँ।
अब दूसरी बात मैं रोक लूँगी, वैल्यूज़ की बाद में बात कर लूँगी।
हाँ। हाँ।
कि देखिए कोहिशन वो 2000 से ही आता है।
हाँ।
कोहिशन का डिक्शनरी में मतलब क्या है?
हाँ।
एक जैसे पार्टिकल्स जो होते हैं इकट्ठे हो जाना।
हाँ। हाँ।
और हमेशा कॉन्स्टिट्यूशन में हम सिंक्रेटिक की बात करते हैं।
हम्म।
भारत जैसे जगह पर हमें सिंक्रेटिज्म की ज़्यादा ज़रूरत है और उसको एम्फसाइज करना बहुत बहुत ज़रूरी है।
हम्म। जी, आपका कहना यह है कि विजन की कमी है और दूसरा ये है कि
विजन विजन स्टेट नहीं किया गया है, हमें नहीं पता हम कहाँ जा रहे हैं।
हाँ, और दूसरा ये है कि जो अलग-अलग वर्ग हैं समाज के, उनको ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया है। मैं अमरीश राय जी आपसे भी जानना चाहती हूँ, जो आप लोगों की आरटीई एक्टिविस्ट के तौर पर अपेक्षाएं थीं, आप लोग क्योंकि स्कूल एजुकेशन, एलिमेंट्री एजुकेशन के लिए काफ़ी लंबे अरसे से काम कर रहे हैं, जिस तरह की अपेक्षाएं थीं, क्या नई शिक्षा नीति उन अपेक्षाओं पर खरी उतरती हुई दिख रही है? हालांकि अभी नई शिक्षा नीति सरकार की तरफ से अनाउंस नहीं हुई है, लेकिन जो इन्होंने विज़न तैयार किया या जो ड्राफ्ट तैयार किया है उसमें उसकी झलक है।
सबसे पहले तो मैं सुब्रमण्यम साहब को धन्यवाद दूंगा कि इन्होंने बहुत ही मेहनत करके और इस रिकमेंडेशंस नई शिक्षा नीति के लिए तैयार की। मुझे बड़ा आश्चर्य है कि एमएचआरडी इसको पब्लिक क्यों नहीं कर रही है, क्योंकि अब तक तो देश भर में इस पर चर्चा शुरू हो जानी चाहिए थी और इसके जो क्रिटिसिज्म है वो भी आने चाहिए थे और फिर उसको देखा जाता कि इसमें क्या अमल में लाया जाना चाहिए और किन चीज़ों को छोड़ा जाना चाहिए।
हम्म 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 हम्म
लेकिन एमएचआरडी एकदम इस पर चुप है और वो इस पर इसको पब्लिक करने के लिए तैयार नहीं है।
हम्म
दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो देखिए अभी जो सबसे मुख्य मुद्दा है, शिक्षा का उद्देश्य क्या है, ये डिफाइन होना बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म हम्म
और अगर भारत जैसे सेग्रीगेटेड सोसाइटी में शिक्षा का उद्देश्य अगर इक्वालिटी लाना नहीं है सोसाइटी के अंदर और एक उस एक विज़न क्रिएट करना नहीं है लोगों के अंदर, तो मुझे लगता है कि इसका कोई भी पॉलिसी आप बना लीजिए उसका कोई महत्व नहीं होगा।
हम्म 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 हम्म
तो अभी अगर आप देश भर के लोगों की राय लीजिए तो लोग यही कहेंगे कि एक समान शिक्षा के लिए कानून बनना चाहिए इस देश में।
हम्म हम्म
जो प्राइवेट स्कूल्स हैं, इलीट स्कूल्स हैं, अभी लो कॉस्ट स्कूल्स मशरूम कर रहे हैं पूरे देश के पैमाने पर, और हमारे जो सरकारी स्कूल हैं जिनके बारे में सुब्रमण्यम साहब भी कह रहे हैं कि ये बहुत पैथेटिक कंडीशन में चल रहे हैं, और दूसरी तरफ सरकार ही कुछ केंद्रीय विद्यालय, कुछ नवोदया विद्यालय ten time more with ten time more allocation, दस गुना ज़्यादा पैसा लगा करके कर रही है।
हम्म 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 हम्म
और अभी संस्कृत संस्कृत स्कूल खोलने का फैसला इस सरकार ने किया है। संस्कृत स्कूल और कई जगहों पर खोलने की बात हुई है जो ब्यूरोक्रेट्स के बच्चों के लिए खोला जा रहा है, उसमें बहुत सारे पैसे लगाए जाएंगे।
हम्म
हमारे सरकारी स्कूलों के लिए पैसे नहीं है।
हम्म
सरकारी स्कूलों में अभी भी नौ लाख टीचर की कमी है, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, टीचर्स की ट्रेनिंग के लिए पैसे नहीं है।
हालांकि इनके रिपोर्ट के मुताबिक पाँच लाख टीचर्स की कमी है। हाँ।
नहीं, लेकिन मैं कह रहा हूं कि ये पांच लाख जो बता रहे हैं वो वैकेंसी है और बाकी कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर हैं जिनको आरटी के मुताबिक रेगुलराइज करना चाहिए था।
हम्म हम्म
कुल मिला के नौ लाख टीचर ऐसे हैं जिनको आप वैकेंसी और कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर कह सकते हैं।
हम्म हम्म
देखिए, शिक्षा में कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर की जरूरत नहीं है, ये रेगुलर काम है, नेशन बिल्डिंग से जुड़ा हुआ काम है।
हम्म
इसमें आप कॉन्ट्रेक्चुअल, एडहॉक, और कल अभी एमएचआरडी ने एक स्कीम जारी की है जिसमें वॉलंटियर्स को इंगेज करने, वॉलंटियर्स को इंगेज करके शिक्षा का काम नहीं होगा।
जी हम्म।
शिक्षा अगर देश के विकास डेवलपमेंट के डिस्कोर्स में प्रोमिनेंट जगह रखती है शिक्षा, तो आपको शिक्षा के स्थायी ढांचे बनाने पड़ेंगे और ये प्राइवेट सेक्टर से भी नहीं चलने वाला है, जिसको हर चीज अब प्राइवेट सेक्टर पर छोड़ी जा रही है।
हम्म। हम्म।
क्वालिटी डेवलपमेंट करना है तो प्राइवेट सेक्टर को दे दो।
हम्म।
ये इस तरह से टेक ओवर करने की कोशिश हो रही है।
जी।
हम हम मिले थे सुब्रमण्यम साहब की कमेटी के साथ और हमने ये कहा था कि आरटीई हमारे पास है, फंडामेंटल राइट को आर्टिकल 21 के कॉन्स्टिट्यूशन को इम्प्लीमेंट करने के लिए देश में बड़े लंबे जद्दोजहद के बाद एक कानून बन गया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये कानून हालांकि इसमें छोटे बच्चे नहीं हैं, छः साल से नीचे वाले नहीं हैं और 18 साल तक की बात थी।
हम्म।
हमने इनसे कहा था कि आप इसको प्री प्राइमरी से हायर सेकेंडरी तक आरटीई के एक्सपेंशन की बात कीजिए।
हम्म। हालांकि प्री प्राइमरी को लेकर इन्होंने अपने कंसर्न दिखाए हैं।
कुछ बातें इन्होंने, हाँ, प्री प्राइमरी को जोड़ने की बात की, लेकिन देखिए यूएन, अब यूएन ने अभी एसडीजी डिक्लेयर किया, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल डिक्लेयर किया और पूरी दुनिया से कहा है कि सेकेंडरी एजुकेशन ये हर राज्य को जिम्मेदारी, देश को।
हाँ। हम्म।
हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी भी जाके वहां न्यूयॉर्क में उस पर सहमति व्यक्त करके आए हैं कि दुनिया भर में बारहवीं तक शिक्षा देना सरकारों का कर्तव्य है और ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए जरूरी है।
हम्म। हम्म।
आप बारहवीं तक अगर शिक्षा नहीं देंगे, आप कैसे किसी को कह सकते हैं कि सस्टेनेबल?
जी, तो आप ये, आपको ये, आपको ये लग रहा है कि एक तो स्थायी, स्थायी ढांचे के रूप में अगर शिक्षा को आगे बढ़ाना है तो उसकी कहीं कमी दिख रही है, और दूसरा कि शिक्षा का उद्देश्य स्पष्ट नहीं दिख रहा है।
देखिए दो चीजें, हाँ, दो चीजें हमें इस रिपोर्ट में कम दिखाई दे रही है। एक तो शिक्षा की समानता के सवाल पर बात, हालांकि इन्होंने ये कहा है कि सारे स्कूल्स को केंद्रीय विद्यालय के नॉर्म तक लाया जाए और मैं इसका स्वागत करता हूं।
हम्म। हम्म।
शिक्षा की समानता आज बहुत जरूरी है। हमारे देश में इनइक्वालिटी बहुत बढ़ गई है, कास्ट हेट्रेड, कम्युनल, ये सारा, ये सब चीजें शिक्षा के जरिए एड्रेस की जा सकती है।
हम्म। हम्म। जी।
दूसरी बात जो मैं कहना चाहता हूं, और दूसरा ये कि प्राइवेटाइजेशन पर डिपेंडेंस बहुत बढ़ गया है, बहुत बढ़ गया।
हम्म। हम्म।
अभी पार्लियामेंट में क्वालिटी डेवलपमेंट की बात किया, हमारे अरुण जेटली साहब कहते हैं उसके लिए देश में 62 नवोदय विद्यालय खोलेंगे।
हम्म।
62 नवोदय, फिर एक लेयर आप बनाना चाहते हैं।
हम्म।
62 नवोदय विद्यालय से देश भर की क्वालिटी को आप कैसे एड्रेस कर लेंगे?
हम्म।
मैं दूसरी जो महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि आप जितनी भी कमेटी बना लीजिए, जितने भी सुझाव दे दीजिए, पैसे का सवाल सबसे महत्वपूर्ण सवाल है।
हम्म। हम्म। नहीं, पैसे के सवाल पे इन्होंने कहा है कि जीडीपी का 6% खर्च होना चाहिए, लेकिन अभी तक नहीं हो सका है, सिर्फ 3.5% ही खर्च हो रहा है।
लेकिन मैं, मैं आपसे कह, मैं आपसे कह रहा हूं कि 50 साल पहले, 50 साल पहले उन्नीस सौ छियासठ में कोठारी साहब ने 6% जीडीपी की बात कही थी।
जी। जी, जी।
राकेश जी को मालूम होगा कि भारतीय जनता पार्टी ने अपने घोषणा पत्र में 6% जीडीपी की बात की है, लेकिन ये सरकार आई तो आरटीई के लिए शिक्षा का और छोड़ दीजिए, जो पैसा था उसमें 5000 करोड़ की पहले बजट में ही कटौती कर दी।
हम्म, हम्म। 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 जी। हम्म।
और जब हमने शोर मचाया तो इन्होंने कहा कि साहब फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन कि रिकमेंडेशन को हमने लागू कर दिया और स्टेट को ज़्यादा पैसा दे दिया।
हम्म।
तो ठीक है, आपने स्टेट को ज़्यादा पैसा दीजिए, स्टेट से कहेंगे कि आप पैसा ज़्यादा लगाइए, लेकिन आपका टारगेट अगर छः परसेंट है और कानून जो है केंद्रीय जिम्मेदारी है, कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है, तो छह परसेंट तक पहुंचने के लिए आपने अपना बजट क्यों कट कर दिया?
हम्म। हम्म। हम्म।
इस बार सिर्फ महज 500, मतलब ये कि स्कूली शिक्षा इनके एजेंडे में नहीं है।
हम्म। नहीं नहीं, लेकिन ये तो राजनीतिक बात हुई। हम तो नई शिक्षा नीति पर इनके जो सुझाव हैं, उनके सुझाव से आप कितने संतुष्ट हैं और आप लोगों की जो अपेक्षाएं हैं वो कितनी पूरी हुई, हम आज इस पर चर्चा कर रहे हैं।
नहीं तो हमें इससे देखिए, देखिए हाँ देखिए एक तो ये, हाँ एक तो ये हमें कि जो सुब्रमण्यम साहब ने जो बहुत डर था, ये योगेंद्र जी ने जो कहा सही बात है, लेकिन जो शिक्षा, जो कॉन्स्टिट्यूशनल स्पिरिट्स की बात है, उस कुछ वैल्यूज को इन्होंने उसमें इनकॉर्पोरेट किया है, that is good.
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
इसके बाद लेकिन ये बात सही है कि आरटीई को लागू करने के लिए जो, देखिए आरटीई को आप लागू कीजिए, स्कूली शिक्षा का महत्वपूर्ण,
जी जी, ये बा, ये बात हो गई कि आ, आप आरटीई को लागू करने के लिए जो बजट की ज़रूरत है उसमें आपको लग रहा है कि उस पर हालांकि इन्होंने ध्यान दिलाया है लेकिन सरकार उस तरह से अभी तक आगे नहीं बढ़ पाई है।
उस पर बहुत कम कहा गया। और शिक्षा के समानता के सवाल पर
आपको ये भी लग रहा है कि समानता और स्थायी ढांचे की तरफ भी ध्यान देने की ज़रूरत है।
अभी इलाहाबाद हाई कोर्ट, देखिए एक मिनट बाद बोलो, एक सेकेंड,
मैं अब, क्योंकि 30 साल बाद ये <laughs> 30 साल बाद ये रिपोर्ट आई है तो इसमें चर्चा अभी बहुत हो सकती है।
देखिए इलाहाबाद, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अभी एक फैसला दिया है कि सारे ब्यूरोक्रेट्स और पॉलिटिशियंस और सारे जो सरकारी से पैसे लेते हैं वो अपने बच्चे को जब तक नहीं भेजेंगे सरकारी स्कूल में, सरकारी स्कूलों की तरक्की नहीं हो सकती है और उसकी तरफ पॉलिसी मेकर्स का अटेंशन नहीं जा सकता है।
हाँ, सरकारी स्कूलों में अपने बच्चों को पढ़ाएं। हाँ। हम्म। हम्म।
मैं समझता हूँ वही सब फैसले लागू कर दिए जाएं तो बहुत सारा परिवर्तन हो जाएगा।
हम्म। हम्म, एक और सुझाव बहुत उसको कह सकते हैं कि विवादास्पद है, लेकिन उस पर हम चर्चा करें उससे पहले एक ब्रेक के लिए रुकते हैं। ब्रेक के बाद राकेश जी मैं आपके पास आऊंगी। जो अब तक मीडिया रिपोर्ट्स में सामने आई है बात, उसमें समिति ने ये कहा है कि जो कॉलेज कैंपस हैं उसमें राजनीतिक गतिविधियों को सीमित किया जाए। मैं आपसे जानना चाहती हूँ, आप भी उन्हीं राजनीतिक गतिविधियों, उन्हीं छात्र आंदोलनों और संगठनों के जरिए आज यहाँ तक पहुँचे हैं। क्या राजनीतिक गतिविधियों को सीमित करके या जातीय धार्मिक अस्मिता के आधार पर जो छात्र संगठन काम करते हैं उनकी मान्यता खत्म करके आ, मतलब इस शिक्षा के स्तर को हायर एजुकेशन में ठीक किया जा सकता है?
इस पर आने से पहले मैं एक टिप्पणी करूंगा इस समिति के रिकमेंडेशन पर। मैं भी चर्चा सुन रहा था।
जी।
देखिए, जो समस्याएं खड़ी हुई हैं देश में विषमता की शिक्षा में, तो वो विषमता की समस्या दो साल में नहीं खड़ी हुई है, वो साठ साल की शिक्षा नीति के दौरान खड़ी हुई हैं। इसी का परिणाम है कि इक्यावन प्रतिशत जो स्कूल है वो प्राइवेट मैनेज्ड हैं, सिक्सटी नाइन परसेंट कॉलेजेज और इंस्टीट्यूशंस प्राइवेटली मैनेज्ड हैं।
हम्म। हम्म।
जो यह जो एक दौर चल रहा है, जो प्राइवेटाइजेशन का दौर जो चल रहा है, उसको यह शिक्षा नीति जो अभी मैंने समझने की कोशिश की है, ये एड्रेस करने की कोशिश कर रहा है।
हम्म। हम्म।
दो बातों के कारण। पहली बात कि मल्टी लेयर अप्रोच, इस जो नए रिकमेंडेशन में मल्टी लेयर अप्रोच थे, अब तक का जो अप्रोच था वो एकांगी होता था। मल्टी लेयर अप्रोच में एक बात यह कही गई, यह इस बात को स्वीकार किया गया कि जो OBC, schedule caste, schedule tribe, यानी समाज को जो मार्जिनलाइज सेक्शन है उसका मार्जिनलाइज कहिए, उन सेक्शन को कानूनी अधिकार तो आप दे रहे हैं समान शिक्षा के, लेकिन वास्तव में अधिकार नहीं दे रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है इस समिति ने जो छः परसेंट जीडीपी के खर्च करने की बात कही है, वो मूल बात है, क्योंकि अब तक की सरकारों ने समानता की बात की है, लेकिन जीडीपी का दो परसेंट तीन परसेंट किया है। 2003 से लेकर 2012 तक में जीडीपी आपका 45 परसेंट बढ़ा है, 45 परसेंट मीन्स जीडीपी का जो ग्रोथ रेट है 40, लेकिन शिक्षा में जो खर्च था वो आपने नहीं बढ़ाया। तो मुझे लगता है कि नई सरकार उस शिक्षा नीति में अगर जीडीपी का जो रिकमेंडेशन मानती है तो इसका एक बड़ा गुणात्मक प्रभाव पड़ेगा।
हाँ।
एक बात मैं एड्रेस कर, सैफरनाइजेशन की बात कही जा रही है, नहीं नहीं नहीं, अभी इन्होंने कहा धारणा टूटी है।
नहीं, इसमें तो कहीं चर्चा ही नहीं है सैफरनाइजेशन की। हाँ।
अगर आप अपने काल्पनिक धारणा बनाएंगे, प्रोपेगेंडा करेंगे, तो धारणा टूटी। सरकार की रिपोर्ट ने उस धारणा को तोड़ दिया जिसको पिछले दो साल से प्रोपेगेंडा किया जा रहा था।
नहीं, लेकिन सरकार ने अभी जारी नहीं की है रिपोर्ट।
नहीं हो गया ना, रिपोर्ट आ गई, सरकार की रिपोर्ट है।
And I'm sure he would not agree with
एक और इंपॉर्टेंट, एक
हमें हमें उम्मीद है, हमें उम्मीद है जो सरकार नई शिक्षा नीति लाएगी वो
this assertion either.
देखिए, अच्छा अब एक, एक हम कोर्ट की तरह जिरह ना करें, मैं अभी बता दूं, एक और मैं बता दूं कि इस पहली बार कमेटी ने वाइडर लेवल पर पार्टिसिपेशन दिया है।
इसी लाइन पे रहेगी, हमें उम्मीद है। हाँ।
इसके पहले कोई भी रिपोर्ट इतने बड़े पैमाने पर Participation नहीं दिया था।
That's not true.
जिस नहीं इतने बड़े, आप देख लीजिए, आप आप इसका, इसका वाइडर लेवल का होराइजन देख लीजिए।
1882 में भी किया था।
हाँ, पॉपुलेशन भी बढ़ी है तो उस हिसाब से हाँ।
और अब कैंपस की बात, कैंपस की बात मैं कहता हूँ, देखिए छात्र राजनीति को रोका नहीं जाना चाहिए।
नहीं रोका जाना चाहिए।
नहीं नहीं,
Campus is a good training centre for politics.
I agree.
हम्म।
और आज बल्कि एनडीए सरकार के जो सब महत्वपूर्ण लोग हैं वे छात्र राजनीति के प्रोडक्ट हैं।
जी।
लेकिन छात्र राजनीति के स्थान पर छात्र राजनीति में स्वायत्तता होनी चाहिए और सीधा राजनीतिक दलों का हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप राजनीतिक दल के अंग हो सकते हैं, लेकिन राजनीतिक नेताओं का हस्तक्षेप होना, जिसको लिंगदोह कमेटी ने बहुत हद तक रोका।
हम्म। हम्म।
दूसरी बात, छात्र छात्र राजनीति के नाम पर अलगाववादी विभाजनकारी राजनीति का को भी स्थान नहीं मिलना चाहिए।
हम्म। लेकिन हाँ। हाँ। हम्म। ये कहना बहुत आसान है, लेकिन ये व्यवहारिक रूप से उतना ही मुश्किल होता है।
इसके लिए मैं उसका मैं उसका उत्तर बताता हूं, मैं उसका उत्तर बताता हूं, मैं, मैं उसका कारण बताता हूं।
कोई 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 राजनीतिक दल अपने छात्र संगठन से अलग रहता है क्या?
ये छात्र बैठे हुए हैं, मैं इसका उत्तर बताता हूं।
हाँ।
विभाजनकारी क्या है? भारत के होंगे टुकड़े दस, वो विभाजनकारी है।
ओ ये बहस नहीं हो रही है,
ये जरूरी नहीं है, ये तो डरावनी
नहीं, बहस हो रही है, विभाजनकारी है,
क्या इस
बातें हैं, डराने
उसको रोकना है।
क्या क्या आप इस वजह से ये ये
के लिए कहा जाता है।
इस पर बहस
ये सुझाव दिए हैं? क्या इस वजह से कि जेएनयू में जो नारे लगे उस वजह से आपने ये सुझाव लिख, आप ये सुझाव लिखने के लिए मजबूर हुए?
आप बता,
मुझे बहुत याद आ रहा है कि चार महीना एक्सपर्ट से मिलके दो महीना अभी से नहीं मिले हैं तो अब लग रहा है कि बहुत बढ़िया बहस शुरू हो गई है। जो हम तीन महीना किए थे अब शुरू हो गया है। <laughs> इसी स्तर के एक्सपर्ट्स हैं जो बात किए हैं और बिल्कुल अपने अपने बातें हैं, अलग अलग बातें हैं। नंबर वन, शायद लोगों को टाइम नहीं मिला पढ़ने के लिए। Yogendra yadav साहब ने शायद कंक्लूशंस, हर कंक्लूजन के लिए एक दो पेज का एनालिसिस है, तो वो पढ़ने से शायद जो पॉइंट उन्होंने उठाया, जो जाकी जानकी ने जो उठाया, शायद ना आवे। नंबर नंबर थ्री इज बा, बाकी मैं वापस जाके जितने पॉइंट्स यहाँ आए हैं आपको भी कॉपी पे भेज दूंगा।
हम्म जी।
I will give the paragraphs in which these individual points, उसके बाद भी देख के आपसे अनुरोध करूंगा एक दफ़ा मीटिंग कर लें,
अगर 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 आप अगर आप बता दें यहीं पे तो और भी ज़्यादा अच्छा होगा, कम से कम दर्शकों को भी तो पता चलेगा कि आपके आपके सुझाव क्या आए हैं।
वो तो हो जाएगा। नहीं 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 नहीं, आप, आप let me take a few points which, which have been mentioned. Uh, I would I would suggest that Mr. Uh, Yogendra Yadav should read the uh, recommendations regarding higher education again. The fundamental basis for re reorganization of higher education is going to be based on your new ranking system, your new accreditation system, mm. where there will be seven tiers, huge autonomy for those in first tier, those in the last two tiers should go out. हर दो साल, हर हर तीन साल में हर यूनिट का एक एक्रेडिटेशन होगा, एक उनका एवेल्युएशन होगा, ऑन साइंटिफिक बेसिस होगा। उस बेसिस में the degree of freedom, responsibility, autonomy will go. Last two tiers में कहा जाएगा कि आपको दो साल देंगे, इंप्रूव करना चाहो तो करो, वरना बंद करके जाइए। जानकी जी, आपने we have spoken very heavily on uh, <clears throat> vocationalization, which is a huge program of the new government.
That's right.
हमने ये कहा है कि education department, skill department, vocation department should now work together.
That's right.
ये नहीं है, ये भी हमने कहा है कि हर एक बच्चा का अपॉर्चुनिटी चाहिए। आजकल it doesn't matter वो uh, किसी न किसी तरह से डिग्री ले लें। This is now the ambition of everybody. We have to bring dignity to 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 skills. We have got to change the the attitude etcetera. काफ़ी उसमें कम पांच पेज लिखे हैं इसमें हमने कहा है। Then ये भी ये ऑप्शन दिया है लोगों को कि जो स्किल एजुकेशन लेवल से वोकेशन में जाएं, जो यहाँ फॉर्मल एजुकेशन में आना चाहते हैं उनका भी उन, उनका भी रास्ता दे दें। ये सब ये सब हुआ है।
हम्म एक उन्होंने जो जो बड़ी बात उठाई वो ये थी कि विजन की कमी है और सिंक्रेटिज्म वर्सेस कोहिज्म का उन्होंने इशू उठाया था।
Then वो तो see, if I if I keep shouting from rooftop rooftop vision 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 नहीं हो जाएगा वो। That vision is reflected in the eighty recommend vision. एक सेंटेंस में हमने कहा, India टू थर्ड्स ऑफ मैनकाइंड में ग्रेटेस्ट कंट्री रहा है। अब एक जनरेशन में एजुकेशन को बदलो, remaining two thirds of this century, India will become great again. What more vision do you want? All that we have said is improve your education today. सत्तर साल में इस देश में एजुकेशन पब्लिक हेल्थ में अटेंशन नहीं दिया है, इन दोनों में अटेंशन दे दो। आप तीन तीन हजार हिस्ट्री ऑफ इंडिया में two thousand India was the greatest country in the world. In the last thousand years we have fallen in one generation. We have said that the quality of the human mind is the best in India, is the best in the world. There are experiments we have, we have recorded here कि कोने कोने से मोस्ट बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट से बच्चा ले लो, उनका आप दो साल का हाई क्वालिटी एजुकेशन दे दो, he will compete not with the Indian, will compete anywhere in the world. And we have given we have given chapter and verse that the problem is exclusive, the exclusive, exclusively, exclusively because of lack of opportunity and quality yes.
एक एक आपने सुझाव दिया है ji.
Education. These are the two things we have stressed. You say so there's no vision. We say we, this is the route for you to be the, the number one country in the world. Mm. You're saying there's no vision. So please read it again. After that, I, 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 give the, give the, I, I, I make the, make the charge.
No, I think uh, that is overstating the case. Huh. And that's overstating the case.
Ah.
It is, uh, uh, if you, uh, that, that is a, what you can call a long vision. If, uh, if wishes were horses, beggars could fly kind of an equation.
We, we, we have
When we say vision, there has to be something that is reasonably uh, achievable in 10, 20 years, and what's your clear direction, and that is missing, and you accepted it off the record. I, I'm forced to say
vision,
अच्छा,
it.
vision, vision. Wait, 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 please let me answer the point.
नहीं, जो एक एक और जो हाँ
The vision we have said is now, our education should be 90-90 principle. Her class में 90% of the students should learn 90% of the material taught. If you do that, suddenly you get the transformation of the system. Is not vision?
जी, मैं चाहती हूँ कि आ, हम फ्यूचर के बारे में बात कर रहे हैं और जिनके भविष्य इस शिक्षा व्यवस्था पर टिके हुए हैं उनसे भी कुछ सवाल ले लेते हैं। आप लोगों के क्या सवाल हैं नई शिक्षा नीति को लेकर?
Sir, there is a clause in RTE that uh, no student shall be expelled or held back in same class until he or she completes elementary education. Although this was done to uh, reduce uh, dropouts and re- improve uh, other quality issues, uh, don't you think this this clause has disincentivized the learning?
Our analysis is exactly the way you are putting it. हमने इसको चार पेज में एनालाइज किया है। हमने दस रीज़न दिया है क्यों डिटेंशन नहीं होना चाहिए, दस रीज़न दिया है क्यों डिटेंशन होना चाहिए। दोनों का हमने हमने कंपेयर किया है।
हम्म हम्म
तो हमने कहा पहला दस रीज़न जो है वो केवल उन बच्चों के बारे में है जिनके बारे में हम सोच रहे हैं कि उनका उनका कॉन्फिडेंस गिर जाएगा etcetera etcetera.
हम्म
We are not thinking about the other eighty percent. Teacher का टीचर का इंटरेस्ट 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 जाता है, बाकी लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ कोचिंग जाता है etcetera. We have come to the same conclusion. But हमने ये कहा है we we should just detain. उससे पहले उनका तीन एक्स्ट्रा कोचिंग अपॉर्चुनिटी देना चाहिए ताकि वो क्लास लेवल में वापस आ जाएं।
हम्म। मैं Yogendra yadav जी के पास भी इस सवाल का जवाब लेने चलूंगी। योगेंद्र जी, जब ये पॉलिसी ले आई गई, नो डिटेंशन पॉलिसी, तो ये माना गया कि एक समग्र और निरंतर मूल्यांकन के जरिए ही हम उन्नत शिक्षा व्यवस्था की कल्पना कर सकते हैं। अंकों के आधार पर जो मूल्यांकन होता है वही सबसे बेहतर मूल्यांकन नहीं हो सकता। लेकिन इस समझ को अब एक तरह से चैलेंज मिल रहा है, तमाम राज्य भी बार बार इसका विरोध करते रहे हैं और अब जो SUBRAMANIUM साहब ने अपने सुझाव दिए हैं उसके मुताबिक भी ये माना गया है कि पाँचवीं तक तो ठीक है, लेकिन उसके बाद जो है परीक्षाएं ज़रूरी हैं। आपका क्या मानना है?
जो इन्होंने सुझाव दिया दरअसल आज की परिस्थिति में शायद वही एक मध्यम मार्ग है। दरअसल ये नो डिटेंशन पॉलिसी पे जो पूरा बहस हुआ है देश में, ये एक बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण बहस है, क्योंकि जब ये पॉलिसी शुरू हुई बिल्कुल ठीक विचार के साथ शुरू हुई थी और विचार बेसिक ये था कि कोई विद्यार्थी यदि फेल होता है तो विद्यार्थी नहीं, वो स्कूल फेल हो रहा है, अध्यापक फेल हो रहा है, व्यवस्था फेल हो रही है, हमें उस व्यवस्था को ठीक करना है, विद्यार्थी को सजा नहीं देनी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन यदि वो करना चाहते हैं तो आपको बच्चों को सिर्फ फेल ना करने के सिवा उनको रेमेडियल कोचिंग देनी होगी, उनको मदद करनी होगी, उन्हें दूसरी क्लास के बराबर लाना होगा। ये सब हुआ नहीं, कानून बन गया, डिटेंशन नहीं होगा, जिसका मतलब खुली छुट्टी थी, कोई बच्चा फेल तो होगा नहीं, अब पढ़ाने की क्या ज़रूरत है और पढ़ने की क्या ज़रूरत है।
हम्म।
जब ये होना शुरू हो गया तो जाहिर है ये पॉलिसी कहीं ना कहीं तो फेल होनी ही थी।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो बच्चा डिटेंशन हुआ या नहीं हुआ, ये पॉलिसी का डिटेंशन जरूर हो गया है और ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है।
हम्म।
लेकिन जिसका नतीजा ये है और मेरे ख्याल में सबक ये है कि ऐसी नीति बनाने, ऐसी नीतियों को कानूनन स्वरूप देने से पहले हमें सारी व्यवस्था करनी चाहिए जिससे कि इस नीति का मजाक ना बन जाए।
हम्म। हम्म। जी, तो इसका
नो डिटेंशन नीति का अंततः मजाक बन गया, सब राज्यों ने इसका विरोध किया और जब तक हम दूसरी व्यवस्थाएं न बना लें जिसमें बच्चे को मदद की जाए, उसका इवैल्यूएशन सचमुच किया जाए, सजा न दी जाए लेकिन उसको ऊपर लाया जाए, ये सब किए बिना चूंकि हमने इसे कानून का हिस्सा बना दिया तो ये सारी चीज़ एक मजाक बन के रह गई।
जी। हम्म। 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 जी।
इतना अच्छा विचार, इतनी अच्छी नीति को आज देश को पीछे लेना पड़ रहा है, ये हमारी शिक्षा नीति पर टिप्पणी है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। छोटे छोटे सवाल।
सर, 1835 में जब मैकाले की शिक्षा नीति आई, उसका उद्देश्य था कि इस उसमें देश में बाबुओं को और क्लर्क को पैदा करना।
हम्म,
उसके बाद 1886 में राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनी जिसमें बयानवे में संशोधन किया गया, वो भी लगभग उससे प्रभावित थी।
हाँ, हाँ,
तो हमने क्या देखा कि देश में हम अच्छे परीक्षार्थी तो बना पाए, अच्छे विद्यार्थी नहीं बना पाए।
हाँ,
और उस समय ये आकलन नहीं कर पाए कि शिक्षा नीति बनाते समय कि आने वाले 20 साल में किस तरह की नौकरियाँ होंगी और उनके लिए कैसी शिक्षा की ज़रूरत होगी, जैसे डे, डेटा एनालिस्ट की नौकरी हुई।
हाँ।
तो इस बार की जो कमेटी की सिफारिश आई है, क्या उसमें ये आकलन किया गया कि आने वाले 20 साल में किस तरह की नौकरियाँ होंगी और किस तरह की उसके लिए शिक्षा की जरूरत पड़ेगी?
हम्म, अच्छा सवाल, अच्छा सवाल।
यस we have said हर हर फाइव इयर्स में असेसमेंट होना चाहिए कि किस किस्म की टेक्निकल एजुकेशन, स्किल्स एजुकेशन होना चाहिए, असेसमेंट होना चाहिए। There should be a machinery which will give advice the schools etcetera. जैसे इंजीनियरिंग उधर गई है, नीचे गिर गया है, तो हर एक सब्जेक्ट के लिए हमने कहा है कंटिन्यूस एवेल्युएशन होके एवरी फाइव इयर्स अपडेट करना ज़रूरी है।
हम्म, जी, अगला सवाल पूछिए।
Uh, मेरा क्वेश्चन आरएसएस आइडियोलॉग राकेश सिन्हा जी से है। uh, इस पे बहुत छोटा डिस्कशन हुआ है कि कैंपस में पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ को कर्ब करने का एक रिकमेंडेशन है। uh, इन्होंने डिस्कशन के दौरान ही ये चीज़ बोली है कि uh, जो भी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ हो रही हैं उस पर कोई पॉलिटिकल सिग्नेचर नहीं होना चाहिए, कोई राजनीतिक हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए। तो मैं इससे पूछूंगी कि जो हैदराबाद यूनिवर्सिटी में हुआ, जैसे कि उसमें डायरेक्ट इंटरवेंशन था एमएचआरडी मिनिस्ट्री का, और जो कि पता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट BJP की है, तो एक BJP के मिनिस्टर जब डायरेक्ट इंटरवेंशन करते हैं और उसके बाद भी जो सारा हमने देखा, जो वहाँ पे एक्टिविटीज़ हुई और जो वहाँ पे वायलेंस भी हुआ, जो भी हुआ वो एबीवीपी के लोगों ने किया, जो कि क्या कहते हैं आरएसएस को।
आप सवाल क्या पूछना चाहती हैं?
मैं पूछना चाहती हूँ कि फिर जो ये बोल रहे हैं और जो हो रहा है उसमें बहुत कॉन्ट्रडिक्शन है, और एबीवीपी जो कि आरएसएस को अपना स्टूडेंट वो बताता है आइडियोलॉग, वही जब ऐसी चीज़ें करते हैं तो जो ग्राउंड लेवल पे रियलिटीज़ हैं उसमें जो कहने और करने में जो फ़र्क है उस पर इनका क्या जवाब होगा?
देखिए, आपने जो मैं मैं कैंपस यूनिवर्सिटी कैंपस के बारे में एक बात कहा, पहले तो एक जनरल बात कहा कि कैंपस में छात्र राजनीति होनी चाहिए।
हम्म,
एक स्वस्थ छात्र राजनीति देश की राजनीति में स्वस्थ छात्र नेताओं को बाद में एक लीडरशिप का देता है। और आज हम देख रहे हैं विभिन्न पार्टियों में जो सीताराम येचुरी से लेकर अरुण जेटली एवं नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री, ये छात्र राजनीति से उपजे हुए लोग हैं। दूसरी बात मैं कहा जाए, हैदराबाद की बात है, जो आपका जो बहुत सी मान्यताएं हैं गलत हैं, उसमें एक अलग बहस हो सकती है, उसमें यदि हम फंसेंगे तो 10 घंटे बहस चलेगी, इसलिए मैं उसमें नहीं जाना चाहता हूँ।
बहुत, हाँ, बहुत लंबी चली जाएगी बस। हाँ,
आपने जो कहा कि एबीवीपी ने वायलेंस किया, एबीवीपी के ही छात्र नेता को पीटा गया था, समस्या वो कोर्ट में केस है, ये तथ्यात्मक बातें हैं, वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड इशू है, इसलिए हम उस पर बहस में ना जाएं, बहस में नहीं जाएं।
बाद में वो फर्जी साबित हुआ।
देखिए, आप तो हर चीज़ को फर्जी कर रहे हैं,
नहीं, लेकिन हम
नहीं नहीं,
जवाहरलाल नेहरू, आप देखिए, आप, आप राय साहब, राय साहब थोड़ा सा
उस पर अलग से बहस कर सकते हैं, उस पर अलग से बहस कर
बाद में
स्तर बनाइए, राय साहब
सकते हैं, लेकिन
जो तथ्य आए, नहीं, बाद में
स्तर बनाइए, राय साहब स्तर पर भी बहस कीजिए। क्या राय
अमरीश
जो
साहब स्तरहीन
जी,
तथ्य, बाद में
बहस करते हैं?
अमरीश जी
ये
जो तथ्य आए ना,
देखिए, ये एक, एक, एक बहस
स्तरहीन बहस आप करेंगे, आप स्तरहीन बहस मत कीजिए,
नहीं नहीं नहीं
का एक
कृपया स्तरहीन, मैं आपसे
नहीं नहीं
अलग मुद्दा भी है, लेकिन,
हाथ जोड़ के कहता हूँ, स्तरहीन बात मत कीजिए,
नहीं नहीं, इस तरह नहीं, लेकिन जो
लेकिन उस, उस लड़की का साथ
स्तरहीन बात मत कीजिए। आप एक शिक्षाविद हैं, क्या बात कर रहे हैं आप?
जो जो तथ्य है ना
राकेश
शिक्षाविद
वो रखिए।
जी, राकेश जी, असल
है, तथ्य के ठेकेदार मत बनिए।
बाद में
में वो लड़की
एक
ये कहा
का सवाल
बात मैं,
गया कि वो
सिर्फ इतना था, मैं मैं अपनी तरफ से उसके सवाल के साथ जोड़ देती हूँ।
दो बातें हम्म
उस लड़की का सवाल सिर्फ इतना था कि आप ये कह रहे थे कि छात्र राजनीति होनी चाहिए लेकिन राजनीतिक दलों का दखल नहीं होना चाहिए।
हाँ।
उससे संबंधित वो सवाल पूछ रही थी कि राजनीतिक दलों का दखल कैसे रोका जाएगा जब जब राजनीतिक दल कहीं ना कहीं डायरेक्ट इनडायरेक्ट इन्वॉल्व हो जाते हैं।
मैं क्या कहूँ, वैचारिक संगठनों का होना, जैसे S F I C P M की संस्था है, एन एस I Congress संस्था है, ए बी पी संघ से जुड़ी हुई संस्था है, तो वैचारिक संगठनों का वहाँ होना, उनकी गतिविधि करना, सीधे राजनीतिक नेताओं का, राजनीतिक दलों का वहाँ पहुँचना, लिंगदोह कमेटी ने बहुत कुछ रोका है।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
मुझे लगता है कि छात्र राजनीति में, छात्र के चुनाव में एक स्वायत्तता होनी चाहिए और इस मामले में जे एन यू मॉडल को बहुत प्राथमिकता देता हूँ।
हम्म।
जैसे जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में छात्र संघ का चुनाव को स्वयं छात्र मैनेज करते हैं।
खुद खुद ऑर्गेनाइज करते हैं, हाँ।
हालांकि बड़े विश्वविद्यालयों में ये कठिन काम है, जो विश्वविद्यालय, चूंकि जे एन यू एक कंपैक्ट कैंपस है, तो मुझे लगता है कि इस तरह के बहस के द्वारा हो सकता है।
हम्म। जी। लेकिन आप ये कह रहे हैं कि वो एक बेहतर मॉडल हो सकता है। मैं एक और सवाल इससे संबंधित पूछना चाहती हूँ। आपने अपने सुझाव में, मैं उसी में जोड़ देती हूँ, मैं आपने अपने सुझाव में ये भी कहा है कि जो धार्मिक अस्मिता के आधार पर और जातीय अस्मिता के आधार पर जो छात्र संगठन बनते हैं उनकी भी मान्यताएं खत्म होनी चाहिए।
I would like to clarify, I want to clarify this.
और ये खास तौर से माना यह जा रहा है कि ये हैदराबाद University में जो हुआ उसके context में है।
We have not said that. We, we have not said that. I would, I would request you to read it again.
Hmm.
Actually हमने ये कहा है कि ये ना हैदराबाद ना जे एन यू के से हमारा पॉइंट आया है, हमारा पर्सनल एक्सपीरियंस से आया है कि फिफ्टीज़ में हमने डेढ़ साल खोया कलकत्ता यूनिवर्सिटी में, एग्जाम एग्जामिनेशन नहीं हो पाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमने कहा है कि 90 परसेंट स्टूडेंट आते हैं विद ग्रेट सेक्रीफाइस, तीन चार साल वहाँ टाइम करके पैसा वैसा दे के पेरेंट्स वगैरह करके पढ़ने के लिए आते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये इम्पॉर्टेंट है कि the main purpose of university is study, the main purpose is not anything else.
hmm. जी।
तो ये देखना है कि आपका आर्टिकल नाइन की, आर्टिकल 19 की राइट्स जो दे, दे रहे हैं किस हद कि किस हद तक वो लागू होंगे ताकि 90 परसेंट स्टूडेंट को अफेक्ट न करे।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्या संतुलन होना चाहिए इन दोनों में, इसमें एक नेशनल डिबेट होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
यूएसए में जैसी हर कैंपस में आजकल की प्रेसिडेंट इलेक्शन के बारे में डिबेट हो रहा है, लेकिन एक घंटा लॉस नहीं हुआ है किसी कैंपस में। ऐसा सिस्टम हमें यहाँ करना चाहिए। We we should not allow caste, community or political issues to disrupt education. The purpose is not that. Please do whatever you want. This is the recommendation. Please have a national debate.
Hmm.
Please have the uh, <clears throat> silent majority, their opinion.
Hmm.
Don't be vocal only on one particular caste or one particular political party's opinion. Have a balanced view and take a debate and finalize.
Ji.
देखिए, मेरा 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 इसमें ये कहना है, चूंकि मैं भी छात्र राजनीति से आया हूँ, इसलिए देखिए यूनिवर्सिटी कैंपसेज जो है, देश में जो कुछ भी गतिविधियाँ होती है उसका रिएक्शन होना वहाँ बहुत लाजमी है।
सेक्टेरियन संस्थाओं का जगह नहीं होना चाहिए।
हम्म।
मैं जानता हूँ, जब से छात्र राजनीति मैंने देखी है, कि छात्रों के जो आंदोलन हुए हैं वो अक्सर शिक्षा के प्रश्नों पर भी ही हुए हैं।
हम्म।
जैसे फीस हाइक हो गई, फीस बढ़ गई। अभी देखिए यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने जो फेलोशिप वगैरह के सवाल पर कदम उठाए उसके खिलाफ छात्रों का गुस्सा है।
हम्म।
तो छात्रों के जो ज़्यादातर आंदोलन है वो आंदोलन जो है इन्हीं मुद्दों पे हुए, छात्रों के अपने मुद्दों पे हुए हैं, रोजगार के सवाल पर हुए हैं, या फिर कुछ ह्यूमन राइट्स से जुड़े हुए सवाल हैं जो छात्र स्वाभाविक है उस पर रिएक्ट करेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
अगर कहीं दमन हो रहा है, कोई इस तरह का हो रहा है तो उस पर रिएक्ट करेंगे। बहुत सारे जो फार्मर सोसाइटी है, ये भी मुद्दे हैं छात्र राजनीति के, इन पर चर्चा वो करेंगे। तो इसलिए इन पे ही ज़्यादातर जो मुद्दे हैं वो शिक्षा से जुड़े हुए मुद्दे ही छात्र राजनीति के कंसर्न रहे हैं और उसी पर आंदोलन हुए हैं।
हम्म।
अब उसके लिए वो यूनिवर्सिटी बंद हो जा रही है, ये काम रुक जा रहा है, तो ये तो सरकार को आपको बोलना चाहिए कि वो दमन करने के बजाय, छात्रों के ऊपर सेडिशन चलाने के बजाय, छात्रों को रिस्टिकेट करने के बजाय वो छात्रों के साथ डायलॉग करे और डेमोक्रेटिक डिस्कोर्सेज को बढ़ावा दे।
हम्म।
जा रही
ऑल
हमने हमने बहुत
इंपॉर्टेंट।
राइट, यस।
सारी चीज़ों पर डिस्कशन किया, लेकिन जाते जाते मैं आ, सबसे आप सबसे आखिरी कमेंट लेना चाहूँगी। योगेंद्र जी, आपने कहा कि बीमारी की पहचान की गई है मगर इसमें इलाज नहीं बताया गया है। अब तक जो बहस हुई हमारी एक घंटे की, इसमें आपको इलाज का कुछ भी सूत्र मिला कि नहीं मिला?
उम्मीद करनी चाहिए कि शिक्षा मंत्रालय की तरफ से जब नीति बनती है तो इसमें इस रिपोर्ट के कम से कम जो पॉजिटिव पहलू हैं उसे शामिल किया जाएगा और इसमें और कोई शरारत जोड़ी नहीं जाएगी।
हम्म।
मेरा अभी यही निष्कर्ष है कि एक तो संतोष है कि उस किस्म की खुराफात जो कि पिछले दो ढाई साल से चलाई जा रही है शिक्षा में, वो कम से कम इस रिपोर्ट में नहीं है। दूसरी तरफ निराशा है कि जिन बड़ी बीमारियों की तरफ इशारा किया था उसे समाप्त करने का, उसका निदान करने का मैकेनिज्म चाहिए।
हम्म।
बार बार हम कहते हैं, मैंने वो पढ़ी, वो चीज़ फर्स्ट वन टू सेवन रैंकिंग वाली चीज़ पढ़ी, लेकिन हकीकत ये है कि इस देश में कोई मैकेनिज्म आज नहीं है जिससे यूनिवर्सिटियों का एक्रेडिशन या उनकी रैंकिंग या उनकी मान्यता एक ऑब्जेक्टिव तरीके से की जा सके।
हम्म। हम्म।
जब तक वो नहीं बनेगा तब तक ये सारी चीज़ें कागज पे रह जाएंगी। छह प्रतिशत जीडीपी की बात करना बहुत सुंदर बात है, पर कितनी बार ये सुन चुके हैं ये बात तो हम।
हम्म। हम्म।
जब तक आप ये नहीं बताएंगे कि वो छह प्रतिशत कैसे कैसे इस्तेमाल होना चाहिए और कैसे कम से कम इतने पैसे को खर्च किए बिना सरकार शिक्षा नहीं दे सकती, तब तक छह प्रतिशत की बात ना Congress लागू करेगी और मैं गारंटी से बता सकता हूं BJP भी लागू नहीं करेगी।
हम्म। हम्म। जी।
राकेश जी चाहे जो बातें यहां पे कह लें।
जी।
देखिए, मैं दो बातें कहना चाहता हूँ कि एक पहली बात तो हमें विदेश के विश्वविद्यालयों के बारे में गंभीरता से विचार करना चाहिए। दूसरा, निजीकरण जिस प्रकार से हो रहा है वो एक नियंत्रित निजीकरण होना चाहिए, अनियंत्रित निजीकरण नहीं होना चाहिए जो अराजकता को जन्म देता है। दूसरी जो महत्वपूर्ण बात है, जो हमारे सामने चुनौती है, ग्लोबल चैलेंजेस, स्किल्ड एजुकेशन की चैलेंजेस तो हैं ही, जो सामाजिक और आर्थिक रूप से सबसे ज़्यादा पिछड़े वर्ग के लोग हैं, पिछड़े हैं, गांव के लोग हैं, उनके बच्चों को आर्थिक सहायता, फेलोशिप, स्कॉलरशिप की सहायता देकर पैरिटी पर लाना चाहिए।
हम्म। ये सब ये सब इसमें कहा गया है, ये सब कहा गया है।
मुझे लगता है कि मैंने रिपोर्ट जो पढ़ी है उसमें निदान जितना अधिक है उतना पिछले रिपोर्ट में नहीं था।
हाँ। हम्म।
देखिए, मेरा इसमें यह है कि हम तो ये चाहेंगे कि जो शिक्षा नीति बने और SUBRAMANIUM साहब की साहब की जो रिपोर्ट है उसके पॉजिटिव अंशों को उसमें शामिल किया जाए और आरटीई पर जोर दिया जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
राइट टू एजुकेशन एक्ट जो है वो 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 देखिए, वो आरटीई को हायर सेकेंडरी तक ले जाया जाए प्री प्राइमरी से, और उसके लिए जो ज़रूरी खर्चे हैं, रिसोर्सेज हैं, वो उपलब्ध कराए जाए।
उसको रिव्यू करने और उसको अमेंड करने की जो बात कही जा रही है। हम्म। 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 हम्म।
और दूसरा ये कि टीचर एक बड़ा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है।
हम्म।
मैं कहूँगा कि आपको अपनी रिपोर्ट में ये रिकमेंड करना चाहिए था कि प्राइवेट टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स को बंद कर दिया जाए। ये बहुत बड़ा बिजनेस है इस देश के अंदर और वो रैकेट
रैकेट है, रैकेट है, रैकेट है ये, ये
आप इसको पढ़ लें, उसको पढ़ लें।
है। और जो लोग प्राइवेट टीचर ट्रेनिंग से आते हैं, जब उनका टीईटी होता है, एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है, तो सात परसेंट रिजल्ट रहता है।
इनकी एक बात से मैं सहमत हूँ, राज्य को शिक्षा के क्षेत्र में भारत जैसे देश में सक्रिय हस्तक्षेप बनाए रखना चाहिए।
जी, हमें उम्मीद है कि सरकार आपके इस विचार को ज़रूर अपनी जब नई शिक्षा नीति लाएगी तो इंक्लूड करेगी। आ, लेकिन आपसे भी जानना चाहूँगी, आप थोड़ी निराश हैं इस इस रिपोर्ट को या इस ड्राफ्ट रिपोर्ट को देख के, इस नई मसौदा नीति को देखकर, लेकिन इतनी बहस के बाद
आ, जी, आ, बात यह है कि ये आशा निराशा की बात नहीं है, ये एक तरह की गंभीर सोच अपनी नीति जो देश को किस तरफ ले जा रहा है उस पर गंभीरता से समझना सोचना हमारा फ़र्ज़ पड़ता है, किसी भी सिटीज़न का फ़र्ज़ पड़ता है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो आ, और आपने देख भी लिया है कि एक घंटे आप काफ़ी टाइम देती हैं लोगों को अपनी बात रखने को, तो यहाँ पर डेफिनेटली आपको एक नज़र आ रहा है कि कहीं ना कहीं आ, कुछ मतभेद तो है जिसको और बारीकी से समझने की ज़रूरत है।
हम्म।
मुझे थोड़ी बहुत दुख इस बात पर हो रही है कि जब भी बात आ, कोई एग्री नहीं करता तो उसके लिए जो कारण बताया जाता है कि और आप पढ़ के आइए, जैसे कि मैं हज़ार बार भी पढ़ लूँ अगर उसमें कोई लॉजिक नहीं है तो वो लॉजिक आने वाला नहीं है। तो ये थोड़ी सी बात हो गई थी, लेकिन मैं फिर वापस इसी पर आ रही हूँ। हमें देखिए, मुझे तो कोई इलेक्शन जीतना नहीं है, ना ही मैं इवन फिफ्थ क्लास की भी क्लास मॉनिटर कभी नहीं थी, तो इसलिए मुझे इससे मतलब नहीं है। मुझे मतलब है कि कौन सी चीज़ है जिस पर हम सहमत हैं, उसको मैं पहले बताना चाहती हूँ।
हम्म।
एक, हालांकि मैंने कभी नहीं सोचा कि इनकी बात पर मैं सहमत हो भी सकती हूँ, बहुत बातों पर ये भी ये हो जाता है। मैं बिल्कुल सहमत हूँ कि इस देश में कॉमन स्कूल सिस्टम हो जाए जिसमें हर तरह के, हर तबके के बच्चे, हर जात के बच्चे एक जगह, लड़का लड़की एक जगह पढ़े। अब गुस्से में आएंगे, आने दीजिए। दोबारा प्रॉब्लम यही है कि हमारे देश में सिंक्रेटिक कल्चर की ज़रूरत है। उस सिंक्रेटिक कल्चर में विविध लोगों के चेहरे, उनके हेरिटेज, उनके कल्चर, उनकी कल्चर में वो हिस्ट्री में उनकी अगर डिस्क्रिमिनेशन हुआ, वो हिस्ट्री ऑफ डिस्क्रिमिनेशन भी सामने आए और फिर हम सब मिलके इकट्ठे हुए।
हम्म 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 हम्म
ये सब हर जगह हो रहा है। अमेरिका की बड़ी बात हो रही है, वहाँ ब्लैक्स एंड वाइट्स के बीच की रिकॉन्सिलेशन होती है।
हम्म
यहाँ पे तो हम जात की बात ही नहीं करेंगे क्योंकि इकट्ठे रखने लोगों को ऐसा नहीं चलेगा।
हम्म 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 हम्म
दल इसको हम स्कूल में कैसे चेहरे दिखाइए, सावित्रीबाई फुले की बात क्यों नहीं कर सकते हम?
हम्म
और दूसरी बात है नॉलेज की, नॉलेज सिस्टम्स। इस देश में जितने कल्चर्स हैं उतनी नॉलेज सिस्टम्स हैं और सबको आप एक बराबर के प्लेटफॉर्म में ले आइए, ना कि सिर्फ Brahminical knowledge system, Sufi knowledge system लाइए, भक्ति मूवमेंट की सिस्टम लाइए, दलित नॉलेज सिस्टम को लाइए, दलित भाई दलित के भी सामने लाइए ना।
हम्म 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 अलग अलग मजहब, अलग अलग संस्कृतियों के अलग अलग मूल्य हैं। हाँ जी।
देखिए, ये हम कभी नहीं भूल सकते हैं कि ये देश स्ट्रैटिफाइड सोसाइटी रहा है पाँच हज़ार साल से।
हम्म हम्म जी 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 जी।
मैं पाँच हज़ार पीछे जा रही हूँ और और अभी हमें रिकॉन्सिलेट करना है, समानता की तरफ बढ़ना है, तो हमें आपस में रिकॉन्सिलेट मानना पड़ेगा कि कुछ लोग प्रिविलेज थे और फिर आप सबको धीरे धीरे एकता पर जाना है।
हम्म मैं आखिरी, हाँ।
लास्ट बात है कि विमेन की भी लिटरेचर होती है, ज़रा पढ़िए, वो बिल्कुल भिन्न लगेगा, लेकिन उसको और गंभीरता से आप सबको पढ़ने की ज़रूरत है।
हम्म जी, मैं मैं एक आखिरी आखिरी सवाल आपसे करना चाहती हूँ, उसके बाद मुझे ख़त्म करना है।
अब मेरी बारी है कहने की।
वक्त बहुत कम है इसलिए संक्षेप में आपसे जवाब चाहूँगी।
Thank you, thank you very much.
इन्होंने इन्होंने सिंक्रेटिज्म वर्सेस कोहिज्म की बात की।
नहीं मुझको हमें हमें कुछ कहना है ही नहीं सबने। हाँ, कुछ कहना जरूरत जरूरत ही नहीं है अभी।
मैं ये जानना चाहती हूँ कि अलग-अलग धर्म, अलग-अलग संस्कृतियों के अलग-अलग नैतिक मूल्य हैं।
हाँ
आपने आ, मूल्यों पर और वैल्यूज़ पर जोर दिया है इस नई नीति को बनाते हुए, लेकिन क्या आप आपने अलग-अलग धर्म, अलग-अलग वर्ग, अलग-अलग जातियों, अलग-अलग संस्कृतियों के मूल्यों को समाहित करने की बात कही है?
अच्छा, वो तो I'll, I'll, I'll answer or uh, I'll comment on the last point first.
Hmm
I did not, we, we have not treated, treated this as, uh, uh, as a religious discourse or uh, history of education. ये तो फ्यूचर पॉलिसी के तौर पे हमने दे, देखा है। नंबर टू, वैल्यूज़ के बारे में तो we have spent eight pages out of two hundred thirty only values. क्या वैल्यू होना चाहिए? We have talked not of tolerance, we have talked of acceptance, विविधता, विविधता, acceptance. We have thought of integration. We have, we, so please, please read, please read और उठा दे, उसके बाद कमेंट कीजिएगा।
Go one step further, celebrate.
Number one. Number two, uh, what st what struck me was Mr. Yogendra Yadav, who is such a perceptive person. He is saying that there are no solutions for higher education. Please read very, very carefully. I request him.
Hmm
We got 10 items which will completely transform the, uh, the higher education uh, sector.
Hmm
Kar lijiye, I will have a debate with him. I, I know him elsewhere also. I'll, I'll talk to him.
हमने हमने आज debate ji
And, and lastly, our thesis is this, that private schools have come, school sector mein, क्वालिटी अंतर ज़्यादा नहीं है between public schools and private school, they are more expensive.
hmm
आप इसका गुणवत्ता को इम्प्रूव कीजिए, अपने आप private school will go away.
जी, हमने तीस, तीस साल बाद ये EDUCATION POLICY लाने की कोशिश की गई है।
This is this is a basic thesis, this is this is this is scheme, this is
हमने इसकी बहस की शुरुआत की है। उम्मीद है कि इस बहस से जो नई चीज़ निकलेगी उससे छात्रों का और हमारे देश में शिक्षा व्यवस्था का भला होगा। आने वाले दिनों में हो सकता है चर्चा के और मौके मिले और जो आप बार-बार कह रहे हैं कि और पढ़ के आइएगा, हम सब लोग और पढ़ के आएंगे और बहस करेंगे।
ये एक बार, एक बार, एक बार काफ़ी है, यहाँ के लोग एक बार काफ़ी है।
लेकिन फिलहाल आज, फिलहाल आज इस बहस को मुझे यहीं पे ख़त्म करना होगा। बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार। Thank you.